हेलो गाईज टोल आफ यॉल इवरीवन वेलकॉम टू माई यूटूब चैनल सुरिया स्टेडी सेंटर तो गाईज आप जानते हैं कि मैं डेली बॉर्निंग सो में आप लोग के लिए करेंट अफेर्स का कुछ कोश्चन से लेकर आता हूं कुछ उसका पॉइंट एभू से हर इसमें आप लोग को मैं बता दू हूं कि इसमें एमकुष तो इसमें कोई बताऊंगा सबसे पहले कि इसमें जो इनकुलिट किए हैं कूश्चन 1727 जन escolarem to 28 जनुरी का इसमें को इसमें बताऊंगा तो सबसे पहले कुछ पॉइंट को हम लोग यहां पे देख रहे हैं इसको सबसे पहले हम समझ लेते हैं इसके बाद मुवन करेंगे किस पर तो सबसे पहले यहां पे आप लोग देख रहे हैं कि इनिमल इवेंट वहारत पूर्व डेट बिगेन फ्रों 26 तो 31 जन्वरी इन निव दिली इन दिली वाज एनुग्रेटेड वाइड सेक्रेट्री एंड फाइनेंशिल एडवाइजर ओफ मिनिस्ट्री ओफ टोरीजम स्री राजेस कुमार चतुरवेदी एट रेट फोर्ड ग्राउंड द थीम फोर 2020 इज एक भारत जो इसका थीम है एक भारत क्या है गाईच यहां आप देख रहे हैं जो इसका थीम है वो क्या है एक भारत एक भारत स्वर्वस्रेश्ट यानि कि एक भारत स्रेश्ट भारत और जो यहां पर देख रहे हैं कि 150 यार्स ओफ महतमा गांधी जो इसका स्लिब्रेटिंग कर रहे हैं यह कौन सा मतलब कि है कि 150 साल महतमा गांधी क जसन है celebrating कर रहे हैं लोग यहां पर आप लोग मैं बता दूं कुछ कि दिल्ली में क्या किया गया है 26 से 31 जनुवरी में जनुवरी से सुरू होने वाली जो वारशी कारे करम भारत पूरुव का दुर्गहटना लाल किला मैदान में परेटन मंत्राले के सचीव और उसका बीत्य सलाह और राजेस कुमार चत्रवद्दी ने क्या किया है 2020 का ये क्या किया गया है यहां पर बता दूंगाइज 2020 का एक या है थीम है कि एक भारत स्वर्वस्रेश्ट भारत और ये कौन सा ज्यस्न मनाया जा रहा है कि 150 साल का महतमा गांधी का ज्यस्न है नेक्ट कुछ पॉइ यहां पर देख रहे हैं पॉइंट नमर फर्स्ट की इंटरनेशनल कोस्टम डे एक या है लोगो इंटरनेशनल कोस्टम डे यानिकी 26 जनुवरी का मनाया जाता है इंटरनेशनल कोस्टम डे वाज दो अब्जर्व अन 26 जनुवरी दे रिकोनाइज़ दे रूल ओफ कोस्टम official and agencies in the maintaining border security यानि कि 26 January को अंतराष्टी सीमा सुल्क दिवस मनाया जाता है क्या मनाया जाता है इसको हिंदी में बोलते हैं International को इंटरनेशनल कोस्टम डे को हिंदी में बोला जाता है अंतराष्टी सीमा सुल्क दिवस बोला जाता है जो मनाया जाता है दिन सीमा सुल्क चाव बनाये गए रखने के लिए कोस्टम अधिकारी और एजेंसी के भूमिका को क्या कहा जाता है मतलग इसमें पहचानना जाता है नेक्ट पॉइंट देख रहे हैं गाई जी स्क्रीन पर यहाँ पर कहा रहा कि इंडिया और बंगलादेश साइनेड एंड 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 एग्रिमेंट अपग्रेड क्या कहा रहा है अपग्रेड आशु गंच और खोडा रूड इन ये फूर लाइन क्या कहा रहा है ये फूर लाइन हाईवे ओन 24 जनवरी 2020 यानि कि जो भारत और बंगलादेश ने 24 जनवरी 2020 को आशु गंच और खोडा सनक को पूर लेन मारग राज मरग में क्या किया गया है औप ग्रेड करने के लिए एक समझावता आपक्या किया गया है नेक्स्ट पॉइंट आप देख रहे हैं यहां पर कि दर्थ हर्टिन क्या करा है कि दर्थ हर्टिन एनिवल एडिशन क्या करा है एनिवल एडिशन ओफ जी जैपूर लेक्टरेचर फैस्टीवल एजी बेंग हेल्ड इन एट डिगी प्लेस जैपूर राजस्थान यानि कि जो जी जैपूर लिटिलेचर जो है यहाँ पर फेस्टिवल का तेरहाँवा बार्शिक प्रसंस करना राजस्थान के जैपूर के डीगी फैक्स, डीगी प्लेस में आयोजित किया जा रहा है इसका जो विसाय है एक दूसरे की कहानियों को सिखना इसका विसाय क्या है इसका थिम क्या है लर्निंग इच अधर श्टोरी यानि कि एक दूसरे की कहानियों को सिखना नेक्स्ट पॉइंट यहां पर गाज देख रहे हैं आप लो कि वोल्ड अर्चरी लिफ्टेट इट बैन ऑन दर अर्चरी एसोसियेशन ओफ इंडिया दवूस्ट इंडिया अर्चरस प्रेशन फूर्ड टीक्यू टीक्यू अलोंपिक यानि कि जो टोक्यू अलोंपिक के लमड लंपिक के लिए 20 इसे खेल ओन सथा अलोंपिक उसमें जो हमारे घारत के खिल आडिया और उसमें भाग नहीं ले पाते थे उस पर बैन लगाया गया था बट उस बैन को अब क्या कर दियागा है हटा दिया गया है तो next point आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर गुर्मेंट विल सेट अप और मेमोरियल फोर दे एनिमल इन मेरूट उत्तर परदेश दे मेमोरियल विल सेट अप दे एक कर रहा है रिमांड एनड दा भेर्टेनरी कॉर्फ सेंटर यानि कि जो सरकार उत्तर परदेश की मेरट में जानवरों के लिए युद असमार्ग अस्थापित करने मतलब अस्थापित क्या करेगी करेगी और असमार्ग के अस्थापन रेमाउंट एंड बेटनरी कोर केंद्र की जाएगी केंद्र में की जाएगी तो नेक्स्ट पॉइंट नेक्स्ट कॉस्चन सहीं मैं गाईज कि recently India actors, Indian actors DP का पादुकून has been honored with which award in World Economics Forum 2020 यानि कि हाल ही में जो Economics Forum 2020 में भारती अभिनेतरी DP का पादुकून किस आवार्ड से समानित किया जाएगा तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा? क्रिंश्टल आवार्ड से समानित किया जाएगा क्या हो जाएगा? A is the right answer this question The next question कि we move on करते है guys सबसे पहले मैं बता दो यहां पर कुछ और कि जो एवाड दिया गया है तो एक कहां पर दिया गया है उसके बारे मैं बता दू आपको ति जो आवाड दिया गया है वो दावोस स्यूटीजर लैंड में दिया गया है इसको दिया गया है तो दीपी का पादीकूण को दिया गया है यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि दीपी का एक मात्र भारती अभिनेतरी बन गई है इनको दिया गया है नेक्स्ट कोच्चन से गाईस स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कोच्चन कर रहा है कि रिशेंटली फोटीनाइन चिल्डेन है व बीन ओर वित बाल सकती परुसकार वाई हूम यानि कि हाल ही में किसके दुआरा बाल सकती परुसकार 2020 से 2049 बच्चों को समानित किया गया है तो किसके द्वारा किया गया है तो रामनात को बिन द्वारा किया गया है इसका राइट एंसर क्या होज़ा है C is the right answer this question और इसको में किया गया है तो इसमें एक और बात है गाइज बता दूँ आपको कि इसमें जो बारा साल के यानि कि बच्चों में ये टोटल जो बच्चे हैं पुरुषकार दिये गए है उसमें एक बारा बरसी एक बालक है जो दर्स मलानी भी है बारा बरसी दर्स मलानी भी है जिन है जिसने दुनिया भर में कितना 50 से अधिक मैजिक सो किये हैं दुनिया भर में यानि कि 20 सो भर में 50 मैजिक सो किये गये हैं मतलब कि किये हैं किये है ओ कौन है तो दर्समलानी है नेक्स्ट कोश्चन स्क्रेम पर देख रहें कि इस वीच इस दो मोस्ट पॉलूटेड शीट्य ऑफ क्या इंडिया recently यानि कि हल ही में भारत का सबसे प्रदूसर सहर कौन सा है प्रदूसर सहर कौन सा है तो इसका right answer का हुज़ा जहरिया अब जहरिया होगा तो जहरिया आप पुछेंगे यहां से यह questions और बनेगे कि जहरिया कहां पर पढ़ता है तो जहरिया यह पढ़ता है जहारखण में पढ़ता है जहड़िया तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा इसका जो राइट एंसर होगा B, B is the right answer जहरिया हो जाएगा Next question सी screen पहे गईज देख रहे हैं यहाँ पर यहां पर जो जहरिया है यहां पर देख रहे हैं कि ग्रीन पीस इंडिया दोवारा क्या किया गाई इस रिपोर्ट को दी गई है ना आये जो दसवे अस्थान पर पर दुसीत में दसवे अस्थान पर कौन से सहर हैं निव दिली हैं नेक्स्ट पॉइंट आप देख रहे हैं नेक्स्ट कोस्टन से देख रहे हैं गाई यहां पर गुलोबल अन्फ्लाइमेंट इच प्रोजेक्टेड टू इंक्रीजड बाइद एप्रोक्समेटली हाउ मैनी मिलियन इन 2020 यहां बैस भी रोजिगारों रोजिगारी 2020 के लगभग कितने मिलियन बढ़ने का अनुमान है तो इसका राइट एंसर का होज़ेगा 2.5 2.5 इस दराइट एंसर दिस कोस्टेंस नेक्स्ट कोस्टेंस स्क्रीन पर गाईज आप देख रहे हैं नेक्स्ट कोस्टेंस है कि रिशेंटली वीच कंट्री है जासेज फूल टेस्टेड द ब्लैस्टिक मिसाइल गजन भी यानि कि हल ही में किस दिस के द्वारा ब्लैस्टिक मिसाइल गजन भी का जो सफल पर सिक्षण परिस्षण किया गया है तो कहां पर किया गया है गाईज तो इस पकिस्तान में किया गया है राइट एंसर इस दर राइट एंसर दिस कोस्टेंस यहां वे पकिस्तान में किया गया है यह जो मिसाइल है सत्ह से सत्ह पर मार करनेवाले ब्लैपिक मिसाइल गजनभी के सफल पर िक्षण किया गया है और इसमें Inter, Services, Public और Recence ने मतलब की इनके दोडरा यह बयान दिया गया है यह जो मिसाइल है ब्लैस्टिक जो मिसाल है सत्ह पर सत्ह मतलग कि इसमें मार किया जाएगा मारा जा सकता है नेक्ट कोशन देख रहे हैं गाइज स्क्रीन पर आप लोग कि विन दा एनिमल विल्ड लाइफ विल्ड लाइफ सेंस इन दे तामिलाडू वी स्टाटेड यानि कि जो तामिलाडू मे वारसिक बने जीव क्या है बने जीव जनगरना कव से सुरू किया जाएगा कव से सुरू किया जाएगा गाइज इसमें तो 27 से जनवरी से सुरू किया जाएगा नेक्स्ट कोश्चन्स स्क्रीम पर देख रहेंगा यहां पर कि खेलो इंडिया गेम्स में मध्य परदे सरकार के दोरा गुल्ड मेडल जीतने वाले खिलाडी को कितने लाख रूपीज का इनाम दिया गया है तो इसमें कितने लाख रूपीज का इनाम दिया गया है तो एक ला गेम्स तू दप्लेयर हूँ वन दगोल्ड मेडल्स यानि कि उनको क्या किया गया है मध्य पर्देश सरकार ने वोल्ड मेडल मेडल जीतने वाली खिलाड़ी को एक लाख रूपए का क्या किया गया है इनाम दिया गया है यहां पर इनाम तो दिया गया है गाई जी तो आवाड ओफ ओन लाख रुपीज फूर दपलेयर ववन गोल्ड मेडल गोल्ड मेडल के लिए एक लख रुपीज दिया जाएगा और तुवेंटिफ हाइफ थाउजेंट रुपीज विल विद गिवेर ऑन दसलिवर मेडल और टुवेंटिफ हाइफ इस सोरी गाइज शेवें दो व्रोंज मेडल जितेगा उनको कितने रुपीज मिलेगा यानि कि 50,000 रुपीज मिलेगा नेक्स्ट कोश्चन से स्क्रेम पर देख रहे हैं कोश्चन नमबर एट कि वाट रैंक नर्वे प्लेस इंद याई यू डेमोक्रेसी इंडेक्स यानि कि याई यू लोगतंत्र स पर है तो कौन से अस्थान पर है गैज तो पहले अस्थान पर है इसका ? इसके बाद क्या है इसके बाद आइसलेंड है और इसके बाद सीवडेन के नंबर आता है जिसे में सीर्ष में 10 में मैंने कि सीर्ष 10 में जो अन्य देशों के लिए चोथे अस्थान पर कौन सा है न्यूजी लेंड है इसके बाद कौन सा है गैज न्यूजी लेंड इसके बाद हिन्दाइ लेंड फंचेवर एस्थान पर adesso यरण हम कंषम सी न पर test to do all competitive situation समय उसमें डीजाइन करके लाया हूं तो गवाइश आप लोग शेनल पर नए होगें, टो क्या करना गाइस चैनल को क्या कर लेना पर सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर लेना क्योंकि यहां पर ओल कॉंपटेटिव मैथमेटिस का भी इस पर कोश्चन समय चलता है गाइस क्लास चलता है मैं बीडियो अफलोड करता हूं नेक्स्ट कोश्चन साब देख रहे हैं कोश्चन नंबर नाइन कि खरिंट्री स्ट एक जाइज रिशोत बि duy डिन बनेटि फ्रोंटेव डियू टू को नोरा वाइरोस यानी कि जो करोना वाइरस है लगाया गया है कि यहां पर देख रहे हैं कि सीविर एकील से विर एकौटी रिस डिरिषी पेट्री सिल्ड्रोम सार्स यहां पर जैसा कि उन्हें एक खात्रा से क्या किया गया है इसके करण इसके होने वाले करण जो है खात्रा बना है क्या है इस वाइरस से जो बहुत खात्रा बना है गाईच इसमें देख रहे हैं कि 25 छात रफा से हैं जो इसमें क्या है अभी 25 भार यहां पर कि हाल ही में असन मुख्य मंतरी के कितने उगरवादियों को आत्म समर्पन किया है तो कितना हो जाएगा 644 हो जाएगा इसका राइट एंसर नेक्ट कोशन देख रहे है कि क्रawk कोशन ही गाईज यहां पर किस कोशन नमबर 11 देख रहे है क्रकीशी भूमिपर पटे पर देने की निती त्यार करने वाला राज उत्राखंड भारत का कौन सा राज बन गया है तो कौन सा राजे बन गया है गईज तो यह राजे बन गया है फर्स्ट बन गया है फर्स्ट यहाँ पर देख रहे हैं कि जो राज है फर्स्ट बन गया है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो पिरिया परकास फाउंडर एंड सियो ओफ इंडिया वेस्ट हिल्थ सेट गो यानि कि जो हिल्थ सेट गो का संस्थापक बन गई है कौन संस्थापक एंड सियो ब बन गई है कौन गैज यह कोशन्स आ सकता है एक्जाम में कि हेल्थ सेट गो का संस्थापक फाउंडर कौन है तो प्रकास है रेक्षट है नेच्ट कोश्च्च आप देख रहें कोश्च नमबर ठर्टेन की कोश्च्च करा रहा है कि हाल ही में ईयर पयके लिफ रिफूट के अनुसार कितने भाती सोहरों में वाइफ और दुसरों का उच अस्तर बरकरार रहा है तो क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा क्या गाईज 231 इसका राइट एंसर हो जाएगा यह जो 231 है इसका क्या हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा 2, 3, 1 जो नोटा, गजीअबाद, बरेली और परियागराच और मुरादाबाद यह सब क्या है गाईज इस मतल़ की इस माीकरो ग्राम में क्या किया गया है इनको दरज किया गया है क्या राष्टी जो मानख है 60 MikroGram 60 MikroGram प्रति हन मीटर में इन मतलब की सोहरों को क्या किया गया है दरज किया गया है Fallation के मैने में Question number 14 देख रहे हैं कि राश्टिय वाली का दिवस कम मनाया जाता है 24 January को वाली का दिवस मनाया जाता है इसका right answer हो जाएगा 24 January यहां पर देख रहें, which country has been ranked 18 in the global corporation index, जो global complex index की 18 अस्थान पर कौन सा देश है, guys, तो 18 अस्थान पर कौन सा देश है, तो इसका right answer होजाएगा, भारत, अंडिया, नेक्ट कोश्चन देख रहे हैं, स्क्रीन पर, कि who is the first half, who is the first half, यहना नोईड रोवट नेम्ड वयों मित्र, तो इसका right answer क्या हो जाएगा, इसरो हो जाएगा, यानि कि जो half वयों रोवट का नाम वयों मित्र की इसके द्वारा रखा गया है, तो इसरो द्वारा रखा गया ह इसरो द्वारा रखा गया है, तो यहाँ पर है गाईज, देख रहे हैं कि रोवट का नाम वयों मित्र रखा गया है, इसरो के द्वारा रखा गया है, और इसरो रोवट का नाम संस्क्रीट के दो सब्द से मिलकर बना है, जो वयों का मतलब होता है अंतरिक्ष और मित्र का म मिसाइल से है एक अब दिया गया थो इसके तोर पर दिसंबर 2020 से पहले मानु रहित यह मिसाइल यह मिशन का प्रिक्षण किया गया था क्या किया गया था प्रसेक्षण किया गया था कोश्चन नमबर थार्ड आप देख रहे हैं कि हाल ही में भारत वंद भारत वंद सीख किस सीख अमरित सींग का किस देश डिपटी कॉंस्टेवल बनाया गया है तो किसको बनाया गया है गाईच तो इसका राइट एंसर हो जाएगा अमेरिका कोश्चन नमबर फूर देख रहे हैं गया जहां पर कि कि खेलू एंडिया यूथ गेमस के तीसरे संसकरण में जो महराश्ट किस सस्थान पर रहा है तो यह कौन सस्थान पर रहा है तो पहले स्थान पर फ़र्ष्ट अस्थान पर रहा है यहाँ पर जो महराश्ट जो फ़र्ष्ट अस्थान पर है जो देख रहे हैं कि सुर्वधिक 256 पदक जीते हैं इसके बाद जो हर्याना है वो 200 पदक जीते हैं और देख रहे हैं अलग अलग से सोनो पदक और 16 रजत पदक और जो 12 है मैंने कि 72 है वो 72 का से पदक जीता है इसके बाद दिली जो है वो कौन सा है 122 पदक जीता है जिसमें 39 सोनो पदक और 36 रजत पदक और 47 का से पदक के साथ तीसरे अस्थान पर दिली है और पहले अस्थान पे कौन सा है महराश्ट पहले अस्थान पर महराश्ट है इसके बात कौन सा हर्याना है इसके बात कौन सा है दिल्ली है कोश्चन नमबर फाइफ आप देख रहे हैं कोश्चन करा है कि अस्टेलिया के बाइगानी के दोरह किस कीटी में पाए गए नए वाइरस यादा का नाम दिया गया है किसको दिया गया है तो किसको दिया गया है मच्छर को दिया गया है जब मच्छर को दिया गया है तो सबसे पहले हम आप लों को मैं बता दूं कि जो एस्टेलिया के कैपिटल है वो कहां पर है कैनबेरा में है यह जानना जरूरी है कि जो एस्टेलिया के कैपिटल है वो कैनबेरा में है और जो यहां पर एस्टेलिया करेंसी जो स्वाइब से सब्सक्राइब से और यहां בש देख रहेובע यहां के प्रदान मंत्री क्या क्या कॉन सा यहां प्रदान मंत्री यहां पी है अैं स्कॉथ मेरीफन है क्या प्रदान मंत्री वहां से Definitor को अधिक स्याधी क्या करना और जो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो क्या करना इसको लाइक जड़ू करना जब आपको कुई भी प्रोडम हो रही हो तो गैज इस वीडियो के कुमेंट बक्स में जा करके आप कुमेंट कर सकते हैं तो बाइबाइट टेक कियर लभी कर दो